नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि UPPSC ने अभी अपना OBJECTION का विंडो खोला हुआ है और बहुत से Telegram ग्रुप में और पर्सनली मुझे बहुत से मैसेज आ रहे हैं कि सर बहुत से क्वेश्चंस ऐसे हैं जो डिस्प्यूटेड हैं और दोनों पेपर में, सी सेट के पेपर में भी बहुत लोग भेज रहे हैं और जीएस के पेपर में भी। और जैसा मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बोला था कि अगर से आपको अपना OBJECTION रजिस्टर करवाना है तो आपको जो प्रूफ देना पड़ेगा वो प्रूफ आपका ऑथेंटिक होना चाहिए, कोई गवर्नमेंट का रिलायबल रिसोर्स होना चाहिए, तभी उसको आयोग मानेगा, नहीं तो आयोग उसको सिरे से नकार देगा। तो बहुत लोगों ने मुझे अलग-अलग pdf भेजा है, जैसा आप ये देख सकते हैं एक pdf मेरे किसी सब्सक्राइबर ने मुझे सेंड किया है और मुझे बोला है कि सर आप इसको अपने चैनल पे शेयर कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको पोस्ट करें और आयोग के ऊपर थोड़ा प्रेशर बने और जो डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है उसको आयोग हटा दे। तो यहाँ पे क्वेश्चंस की कुछ लिस्ट है। अब देखिए मुझे पता नहीं कि आयोग कितना हटाएगा कितना नहीं हटाएगा, बट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और आप यहाँ पे अपना नेम रोल नंबर डाल के इसको भेज सकते हो। इसमें जो प्रूफ है वो भी अटैच्ड है। तो मेरा एक ये छोटा सा प्रयास है, अगर इसमें किसी को हेल्प हो जाती है, किसी को थोड़ी सी भी हेल्प हो जाती है, दो चार नंबर कोई भी बढ़ जाते हैं तो अच्छा ही रहेगा सबके लिए। और मुझे काफ़ी कमेंट आ रहे थे, कुछ क्वेश्चंस थे लोगों के, कुछ क्वेरी थे। पहला ये था कि कुछ लोग पूछ रहे थे कि जो OBJECTION भेजेगा क्या उसी का मार्क्स बढ़ेगा, तो ऐसा नहीं है। अब बहुत लोग ये भी पूछ रहे थे कि क्वेश्चन डिलीट होता है तो फिर क्या होता है। तो आप ऐसे समझिए कि मान लीजिए आपका डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है वो दो सौ मार्क्स का है, यहाँ से मान लीजिए आप दो क्वेश्चन डिलीट हो गया तो आपका एक सौ अड़तालीस क्वेश्चन जो है वो दो सौ मार्क्स का हो जाएगा। यहाँ पे पर क्वेश्चन आपको कितने मार्क्स मिल रहे थे, तो वन पॉइंट थ्री थ्री। यहाँ पे पर क्वेश्चन आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, तो वन पॉइंट थ्री फाइव। ये वन पॉइंट थ्री फाइव कैसे आया, तो दो सौ डिवाइडेड बाई वन फोर्टी एट, एक क्वेश्चन का आपका मार्क्स हो जाएगा वन पॉइंट थ्री फाइव। और अगर से क्वेश्चन डिलीट होते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा उनको होता है जिन्होंने क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं किया है। यहाँ पे उनका नुकसान होता है जिन्होंने अटैम्प्ट किया है और जिनका क्वेश्चन आयोग ने सही माना है। एक बार हम ये डॉक्यूमेंट देख लेते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन जो हैं वो डिस्प्यूटेड बोल रहे हैं लोग। तो क्वेश्चन नंबर फोर ये सेट बी है, क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, क्वेश्चन नंबर फोर ये था मैच द फॉलोइंग वाला, और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है वो एस डी आई वाला, क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन ये आप देख सकते हो, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि स्पेलिंग मिस्टेक है, सिट्रस क्रैकर जो है कोई डिजीज़ नहीं हुआ, साहू जो है यहाँ पे आप देख रहे होगे साहू, तो साहू कोई डिजीज़ नहीं हुआ। तो देखिए यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है और ये प्रूफ अटैच्ड है, तो इसको आप भेज दीजिएगा। देखिए भेजने में तो ऐसा नहीं है कि आयोग ट्रेस कर लेगा और बोलेगा कि भाई तुम क्यों भेजे हो, तो आप इसको भेज दीजिएगा। अगर आपको लगेगा कि आप मार्जिन पे हो और कुछ क्वेश्चन अगर से ऊपर नीचे हो जाए तो आप अंदर आ सकते हो, तो आप भेज दीजिएगा। क्योंकि क्या होता है कि मैक्सिमम लोग जो हैं वो अस्सी बयासी क्वेश्चन के आसपास ही तैर रहे हैं। जैसा कि आप जानते होंगे कि स्टेटिस्टिक्स में एक बेल कर्व बनता है, तो ये आपका बेल कर्व हो जाता है, मतलब कि जो मैक्सिमम डेंसिटी है वो यहीं पे आती है लोगों की। अगर आप इससे ज़्यादा हो तो आप पास हो गए, इससे कम हो तो फेल हो गए। तो बहुत लोग आपके यहीं पे आ जाएंगे, वही अस्सी बयासी क्वेश्चन का जो मार्जिन है ना, यहीं पर आ रहा है। तो अगर ऐसे क्वेश्चन क्लेम करने से आपके मार्क्स बढ़ जा रहे हैं तो आप बिल्कुल करिए और मुझसे जितना हो सकेगा मैं आपकी हेल्प करूंगा। और अगर आपको लगता है कोई और भी क्वेश्चन गलत है और आपके पास ऑथेंटिक प्रूफ है तो आप मुझे मेल करिए, मैं उसका भी वीडियो बना के जितना ज़्यादा हो सके उतने लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है ये, ये आपका निमोनिया वाला था। ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वाला था यूपी का, कतरनिया घाट वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, वो पेगू योमा में पूछा गया था क्या पाया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, वो तंजानिया का प्रेसिडेंट वाला क्वेश्चन जो था उसमें भी लोग कह रहे थे कि गलत है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर आपका फार्म सब्सिडी वाला था, तो इसमें भी ये बताया गया है कि पीएम किसान जो है वो डीबीटी स्कीम है, तो उसकी वजह से जो है ऑप्शन डी सही हो जाता है, मतलब वन और टू सही हो जाता है। आप ये देख सकते हो सेवेंटी फोर क्वेश्चन था, डी सही माना गया है, मतलब वन और टू सही है और फोर लोग गलत मान रहे हैं। इसके बाद देखिए question number seventy five, seventy five question आपका ये था, तो इसमें ये बोला जा रहा है कि क्यूएट और क्यूसेट दोनों गवर्नमेंट की वेबसाइट पे मेंशन है, तो इसको भी आप देख सकते हो, आपका प्रूफ यहाँ पे अटैच्ड है नीचे। इसका क्वेश्चन नंबर एटी जो है वो अराक के स्तंभ वाला, वो भी डिस्प्यूटेड बोल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो सेवन है वो डेंगू वाला क्वेश्चन जो था। Question number one twenty one Ganga action plan वाला। क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी थ्री वो आपका मैच द कॉलम वाला था, ये देखिए ट्रेड यूनियन एक साइड था और बाकी पार्टी एफिलिएशन, तो इसमें भी OBJECTION खड़ा किए हैं। इसके बाद बोर्नियो वाला था question number one twenty six. Question number one forty four आपका मेडिटेरेनियन वाला था, उसमें भी सोर्स एनसीईआरटी बताई गई है। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी फाइव जल जीवन मिशन वाला है। इसके बाद आप सोर्स देख लीजिए, जो जो सोर्स अटैच किया गया है, तो आप ये सोर्स देख सकते हो अलग अलग क्वेश्चंस के। क्वेश्चन नंबर फोर का प्रूफ है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का प्रूफ है, ट्वेंटी वन का प्रूफ है यहाँ पे, थर्टी का प्रूफ है, थर्टी सिक्स का, सेवेंटी टू का, इसी तरह और भी प्रूफ है आप देख सकते हो। सेवेंटी फोर का है ये और वन ट्वेंटी वन का है, वन ट्वेंटी सिक्स, वन फोर्टी फोर। इस pdf को मैं अपने Telegram CHANNEL पर डाल दूंगा, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी आपत्ति जो है वो दर्ज करा सकते हैं। इसके साथ एक और pdf मुझे मिला था, तो आप ये दूसरा pdf देख सकते हो। इसमें भी कुछ क्वेश्चंस हैं, तो अगर आपको लगे कुछ क्वेश्चन इस pdf में है बट इस pdf में कम है तो आप मिला के भी भेज सकते हो। देखिए आयोग कितने क्वेश्चन सही करता है, कितने क्वेश्चन बदलता है, कितने क्वेश्चन डिलीट करता है, वो तो आयोग के हाथ में है, बट OBJECTION करना आपका राइट है, आपका अधिकार है, वो आप बिल्कुल कर सकते हो और जितना मुझसे हो सकेगा मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। और साथ ही पेपर टू सी सेट में भी बहुत लोगों ने बोला है कि उनको प्रॉब्लम हो रही है, तो आप मुझे ऑथेंटिक सोर्स के साथ जैसे इन्होंने बनाया है उसी तरह बना के आप मुझे मेल कर दीजिए, मैं उसको भी अपने चैनल पर ला दूंगा ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। मेरा मेल आईडी है I A S P C S pathshala two five two at the rate Gmail dot com. मेरा मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मेरे Telegram CHANNEL का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।